सबसे ज़्यादा खतरनाक होते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकार। एक बार एक आदमी कुएँ में गिर गया, जब कुएँ से निकल रहा था तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के एक पत्रकार ने माइक उसके मुँह में डाल के पूछा, आपको कैसा लग रहा है? वो बेचारा फिर नीचे चला गया। सामने किसान बैठा था दो बकरों के साथ। उसने कसम खाई कि ये पत्रकार सबको निपटाता है, आज हम इस पत्रकार को निपटा देंगे। जब वो पत्रकार उस किसान के पास गया, कहने लगा, ये जो दो बकरे हैं, इनको आप क्या खिलाते हैं? अब पत्रकार तो कसम खाए था। उसने कहा, किसको? काले वाले को कि सफ़ेद वाले को? पत्रकार ने कहा, काले वाले को। उसने कहा, काले वाले को हम घास खिलाते हैं। पत्रकार ने कहा, सफ़ेद वाले को क्या खिलाते हैं? किसान ने कहा, इसको भी घास खिलाते हैं। पत्रकार ने कहा, ये बताओ, इसको बांधते कहाँ हैं? किसान ने फिर पूछा, किसको, काले वाले को, सफ़ेद वाले को? उसने कहा, काले वाले को। किसान ने कहा, हमारे घर के पीछे एक झोपड़ी बनी, उसको बाँध देते हैं। पत्रकार ने कहा, सफ़ेद वाले को? उसने कहा, उसको भी वहीं बांधते हैं। पत्रकार ने कहा, जब इसको भूख प्यास लगती तो क्या खिलाते हैं? किसान ने फिर पूछा, किसको, काले वाले को, सफ़ेद वाले को? पत्रकार ने कहा, काले वाले को। बोला, साहब, काले वाले को हम पानी पिलाते हैं। पत्रकार ने कहा, सफ़ेद वाले को? उसने कहा, उसको भी पानी पिलाते हैं। पत्रकार का गुस्सा सातवें आसमान पर, उसने किसान का गिरेबान पकड़ लिया। उसने कहा, साले, जब एक साथ दोनों बकरे एक ही काम कर रहे हैं तो बार बार क्यों पूछ रहा है काले वाले को, सफ़ेद वाले को? उसने डरते हुए कहा, साहब, ये काला वाला हमारा है। पत्रकार ने कहा, सफ़ेद वाला? उसने कहा, ये भी हमारा है। ताली जोरदार बजा दीजिए एक बार।
भाई बहुत अच्छा। वाह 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 वाह।
और ये थोड़ी देर अगर ये चाय पानी आप बंद कर देंगे तो आपको और मज़ा आएगा। मैं कानपुर से आया हूँ, बहुत अच्छा कवि हूँ। ये बात केवल मैं मानता हूँ, लेकिन अगर चाय पानी बंद हो गया तो आप लोग भी मान जाएँगे। मैं बहुत सम्मान करता हूँ। आगे पुलिस के अधिकारी बैठे हुए हैं, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। पुलिस कविता सुनना ही है, जो किसी की नहीं सुनती। मैं चाहता हूँ एक बार एक बार जोरदार तालियाँ बजा दीजिए आप लोग। मैं प्रणाम इसलिए करता हूँ, हिंदुस्तान की पुलिस बहुत सिस्टमेटिक होती है। एक हमारा अमेरिका का मित्र है, कहने लगा, यार तुम्हारे हिंदुस्तान की पुलिस बहुत ढीली है, अमेरिका की पुलिस बहुत टाइट है, हमको बड़ा खराब लगा। हमने कहा, हिंदुस्तान की पुलिस ढीली? उसने कहा हाँ। हमने कहा, अमेरिका की पुलिस टाइट? उसने कहा हाँ। हमने कहा, दाऊद को पकड़ पाए? उसने कहा, नहीं, खुद ही कहेगा हम ही दाऊद हैं। तालियाँ कमज़ोर हैं आपकी। मैं बहुत सम्मान करता हूँ आपका, बहुत सिस्टमेटिक होते हैं। एक दिन तो मैं व्यास जी के साथ एक kavi samelan में जा रहा था, तो हमें तो कानपुर से आए, वहां पे हेलमेट चेकिंग चल रही है, तो मैं हेलमेट भूल गया, दरोगा जी ने हमको रोक लिया। कहने लगे, बेटा कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा, kavi samelan में। बोले, हेलमेट? मैंने कहा, दरोगा जी वो तो भूल गया हूँ, kavi samelan में जा रहा हूँ। कहने लगे, तुम्हारा चालान होगा। हालाँकि उस दिन हमारी जेब में दो सौ रुपए थे और दो ही सौ रुपए थे। हमने कहा, दरोगा जी अगर आपको दो सौ रुपए दे दिया तो? कहने लगे, बेटा चिंता ना करो, तुमको एक हम मंत्र दे रहे हैं, कोई अगर आगे रोक ले तो कह देना तोता, तुम बच जाओगे। हम चार पांच किलोमीटर आगे बढ़े, फिर दरोगा जी मिल गए, बोले कहाँ जा रहे हो? हमने कहा kavi samelan में। बोले हेलमेट? हमने कहा भूल गए हैं। बोले चालान करेंगे? हमने कहा तोता। हमसे बोले उड़ जा।
हम चार पांच किलोमीटर आगे चले गए, फिर दरोगा जी मिल गए। हमसे बोले कहाँ जा रहे हो? हमने कहा kavi samelan में। बोले हेलमेट, हमने कहा भूल गए। बोले चालान करेंगे, हमने कहा तोता, हमसे बोले भाग जा। अच्छा दो सौ रुपए दिए थे, हमने सोचा एक हफ्ते इसी काम चलाएंगे। एक हफ्ते बाद फिर उसी चौराहे से निकले, फिर दरोगा जी मिल गए। हमसे बोले कहाँ जा रहे हो? हमने कहा kavi samelan में। बोले हेलमेट, हमने कहा भूल गए। बोले चालान करेंगे, हमने कहा तोता। उस सिपाही से बोले इसका चालान कर, इसको बता तोता नहीं कौवा है। तालियां एक बार जोरदार आपकी हो जाएं। इसका इको बिल्कुल हटा दो, मैं बता चुका हूं बहुत अच्छा कवि हूं। विधायक जी चले गए, मुझे दुख हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी के केंद्र में हिंदुस्तान का मैं इकलौता ऐसा कवि हूं, देश के बड़े कवि हैं, वो ये देखते हैं, उनको ये मतलब नहीं होता सामने किस दल के नेता बैठे हैं, जो पढ़ना होता है वो पढ़ते हैं, बहुत ईमानदार हैं। मैं हिंदुस्तान का एकमात्र ऐसा कवि हूं, मैं ये देखता हूं सामने किस दल के नेता हैं, मंच पर किस दल के नेता बैठे, उन्हीं की तारीफ में केवल पढ़ता हूं। अब भारतीय जनता पार्टी के केंद्र में चार साल हो गए हैं, भाजपा वाले प्रचार कर रहे हैं कि अच्छे दिन आ गए हैं। फिर टीवी में डिबेट चल रहा है, बीजेपी वाले कह रहे अच्छे दिन आ गए हैं, सामने विपक्ष वाले बैठते हैं, कांग्रेस वाले कह रहे अच्छे दिन नहीं आए हैं। ये डिबेट हमारे घर में चली आई है। मान लीजिए पत्नी अगर बीजेपी से है, पति अगर कांग्रेस का है, वो डिबेट हमारे घर पे चली आई है। मजा आ जाए तो तालियों का महोत्सव करके मुझे शुरू कर दीजिएगा। थी बीजेपी से पत्नी बोली जून में चलो, जाने मन जल्दी हनीमून में चलो, अच्छे दिन आ गए हम डांस करेंगे, चार साल हो गए रोमांस करेंगे। कांग्रेसी पति बोला हर हाल चलेंगे, जून में ही क्यों हर साल चलेंगे, जब पंद्रह लाख अकाउंट में आ ही गए हैं, बुलेट ट्रेन से दोनों नैनीताल चलेंगे। ये तारीफ में मैंने लिखी थी इसलिए सुना दी, क्योंकि बीजेपी वाले बैठे हुए हैं। बहुत मैं आपको प्रणाम करता हूं। अभी तीन चार, अभी ये लगभग एक साल हो गए लखनऊ में मेट्रो का उद्घाटन हुआ। बिल्कुल आपको सच्ची घटना बता रहा हूं, हम और पीछे अनिल बौझड़ जी बैठे हैं। एक kavi samelan से बहराइच से हम लोग आ रहे थे। हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी योगी जी वो मेट्रो का उद्घाटन कर रहे थे, फीता काट रहे थे। बीजेपी के तमाम ने-, बड़े नेता वहां बैठे थे, सामने समाजवादी पार्टी के नेता वो मिठाई बांट रहे थे। हमने कहा भाई साहब आप मिठाई क्यों बांट रहे हो, क्या भाजपा में शामिल हो गए हो? तो कहने लगे यार हम शामिल नहीं हुए, ये योजना हमारी थी, बीजेपी वाले उसको चुरा ली। अब बीजेपी वाले कह रहे हैं मेट्रो हमारी, सपा कह रहे हैं मेट्रो हमारी। अब ऐसे दोनों लड़ रहे हैं मेट्रो के लिए जैसे एक प्रेमिका के लिए दो प्रेमी लड़ते हैं। चार पंक्तियां, मजा आ जाए तो मुझे आशीर्वाद दीजिएगा कि दोस्त बोला हमसे नमकीन बहुत है, हमको तेरी वाली पे यकीन बहुत है। दोस्त बोला हमसे नमकीन बहुत है, हमको तेरी वाली पे यकीन बहुत है। हम बोले उससे तुम साथ करोगे, भाजपाइयों की तरह हमसे बात करोगे। मेहनत है हमारी तैयार करो तुम, सेट किया हमने और प्यार करो तुम। मेहनत है हमारी तैयार करो तुम, सेट किया हमने और प्यार करो तुम। जाहिल हो बिल्कुल क्या ब्रेन नहीं है, वो प्रेमिका है मेरी मेट्रो ट्रेन नहीं है। बहुत अच्छा आप लोग सुन रहे हैं।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छा।
मैं तो साहब कानपुर से आया हूं। अंबर जी जिस kavi samelan का संचालन कर रहे हों, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मंच है लाल किला, जहां पर कवि जाने के लिए तरसते हैं। अगर वहां चले आते हैं तो अपने आप को देश का बड़ा कवि समझते हैं। लगभग बीस और पच्चीस बार आदरणीय अंबर जी ने उस लाल किले का संचालन किया। इस kavi samelan के गौरव है कि आदरणीय अंबर जी संचालन के एक बार तालियां उनके सम्मान में आपकी हो जाए।
मैं तो साहब कानपुर से आया हूँ, बड़े भाई आदरणीय बलराम श्रीवास्तव जी बैठे हुए हैं। कानपुर के एक व्यक्ति को राष्ट्रपति बना दिया गया, एक व्यक्ति को किनारे कर दिया गया। व्यंग्य की चार पंक्तियाँ ठक से लग जाए तो मुझे आशीर्वाद दीजिएगा कि बेटा बोला बाप से काम करोगे, गाँव वाला प्लाट मेरे नाम करोगे। बेटा बोला बाप से काम करोगे, गाँव वाला प्लाट मेरे नाम करोगे। गुस्से में पिता बोले फूटी नहीं है, बहुत दिन से हड्डी तेरी टूटी नहीं है, सब कुछ तुझे दे दूँ इतना दानी नहीं हूँ, अबे बाप हूँ तेरा अडवाणी नहीं हूँ। समाज बदल गए हैं। आदरणीय अमिताभ अग्निहोत्री जी आ गए हैं, आपको प्रणाम करता हूँ। तमाम पत्रकार बंधु बैठे हुए हैं, मैं तो हास्य का कवि हूँ। दस पंद्रह बीस मिनट आपके बीच में रहूँगा, केवल हास्य की बात करूँगा, प्यार मोहब्बत की कोई बात नहीं करूँगा। अभी आएँगे रंजना सिंह हया जी, वो श्रृंगार की बात करेंगी, मोहब्बत की बात करेंगी। व्यास जी ने हमसे कहा था कि रंजना जी लखीमपुर से आ रहे उनके साथ में चले आना। अगर उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार ना होती उनके साथ में चला आता। यूपी की पुलिस का भरोसा नहीं, हम लोग कहाँ से उठा लिए जाए। तो रंजना जी ने हमसे कहा हमारे साथ क्यों नहीं आए थे। मैंने चार पंक्तियाँ लिखी, मजा आ जाए तो आशीर्वाद दीजिएगा कि भरोसा तुम्हारा ना करते तो क्या करते, दूर जाने का इशारा ना करते तो क्या करते, योगी की पुलिस जब पीछे पड़ी हो तुमसे किनारा ना करते तो क्या करते। तो मैं प्यार मोहब्बत से बहुत दूर रहता हूं साहब। अच्छा, प्यार मोहब्बत लिखना तो छोड़िए, हमने आज तक किसी लड़की गौर से देखा तक नहीं। लड़कियों की जन्मजात बीमारी होती है, आप किसी लड़की गौर से देख लो तो कहेंगी देखो कैसे कुत्ते की तरह देख रहा है, ना देखो तो कहेंगी कुत्ता देख भी नहीं रहा है। सही बता रहा हूं मैं आपको, मैं बहुत दूर रहता हूं। आदरणीय अंबर जी बैठे मुझको डांटा करते हैं, कहने लगा यार ये तुम प्यार मोहब्बत की बात क्यों नहीं लिखते, श्रृंगार से दूर क्यों रहते हो। देश के बड़े लोग बैठे हैं, मैं आपको बता दूं एक कारण है। एक मेरा बचपन का मित्र है, उसने हमको एक रोते रोते लव स्टोरी सुनाई थी, हमने रोते रोते लव स्टोरी सुनी थी, तब से हमने कसम खा ली न प्यार करेंगे ना किसी को प्यार करने देंगे। वो लव स्टोरी आप लोगों को सुना दे रहे हैं, अमिताभ जी आपको स्पेशल सुना दे रहे हैं। अगर उसके बाद किसी की हिम्मत हो तो प्यार करके दिखा देना। वो लव स्टोरी कुछ इस तरीके से थी कि जब हम तीन साल के थे तब वो पैदा हुई थी। हम कक्षा दो में गए, वो केजी में आई। हम कक्षा पाँच में आए, वो तीन में आई। जब हम हाई स्कूल में आए तो वो नाइन्थ में आई। हम इंटर में आए, वो फर्स्ट ईयर में आई। फिर हम एसएससी की तैयारी करने लगे। लड़के ज्यादातर इंटर के बाद एसएससी की तैयारी करते हैं। हम एसएससी की तैयारी करने लगे, वो इंटर में आ गई। हम एसएससी की तैयारी कर रहे थे, वो बीए में आ गई। हम एसएससी की तैयारी कर रहे थे, वो एमए में आ गई। हम एसएससी की तैयारी कर रहे थे तो उसने बीएड कर लिया। हम एसएससी की तैयारी कर रहे तो उसने एमएड कर लिया। हम एसएससी की तैयारी करे तो उसने एमफिल कर ली। हम एसएससी की तैयारी करे तो उसने पीएचडी कर ली। हम एसएससी की तैयारी करें तो प्रोफेसर बन गई। शनिवार को उसकी शादी है, इतवार को हमारा एसएससी का पेपर है। तालियाँ कमजोर हैं आपकी। अब प्यार मोहब्बत हिम्मत हो करके दिखा देना आप। हम लोग तो साहब हास्य कवि हैं, हम लोगों को शादी बहुत मुश्किल में होती। मेरे तमाम रिश्ते तो इसलिए लौट गए कि मैं हास्य कवि। एक रिश्ता हमारे आया, लड़की की माँ ने हमारी माँ से पूछा लड़का क्या करता है। हमारी माँ ने सीधा सीधा जवाब दे दिया कवि है। बोले उनके पिताजी क्या करते हैं? बोले वो भी कवि। बोले उनके पिताजी? बोले वो भी कवि। बोले क्या घर में कोई इंसान नहीं है?
रिश्ता लौट गया। एक महीने बाद फिर एक रिश्ता आया, फिर लड़की के माँ ने पूछा, लड़का क्या करता है? हमारी माँ ने का कवि। उन्होंने कहा, शादी मंजूर। अच्छा कवि के नाम से कई रिश्ते लौट गए थे, हमारी माँ ने का मंजूर क्यों? वो बोली, जोड़ी बहुत अच्छी रहेगी, आपका लड़का कवि है, हमारी लड़की पागल है। तमाम रिश्ते हमारे लौट गए। आजकल लड़कों की जब शादी होती है तो उनका इंटरव्यू लिया जाता है। पहले हम लोग रिज्यूम बायोडाटा बनाते थे नौकरी के लिए, आजकल पत्नियों के लिए बनाना पड़ता है। रिश्ता हमारे आया, लड़की के पिताजी ने कहा, बेटा तुमसे दो तीन क्वेश्चन पूछेंगे, तुमने बता दिया तो शादी फाइनल है, परमानेंट कैंसिल। हमारा इंटरव्यू ले रहे थे। हमने कहा पूछिए। कहने कि तुम पढ़े लिखे कितना हो? हमने कहा अंग्रेजी से मैं क्या है, कानपुर में अंग्रेजी का मैं टीचर हूँ। बोले अंग्रेजी आती है? मैंने कहा धारा प्रवाह आती है। बोले अंग्रेजी बोल ले तो मैंने कहा बोल लेता हूँ। बोले एबीसीडी आती है? अब अंग्रेजी का टीचर हमसे पूछने एबीसीडी आती है? हमने कहा आती है। कहने आती है तो छोटी एबीसीडी सुनाओ। कहां सुनाते हम? कहने के तुम अंग्रेजी में फेल। गणित आती है? हमने कहा आती है। कहने लगे पौने इकतालीस का पहाड़ा सुनाओ। हम उसमें फेल। कहने लगे आखिरी क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बता दिया तो फाइनल है, परमानेंट कैंसिल। हमने कहा पूछिए। कहने लगे हिंदुस्तान में सबसे बड़ा कांड क्या हुआ? हमने कहा जलियांवाला बाग। बोले वेरी गुड, ये कब हुआ था? हमने कहा उन्नीस सौ उन्नीस में। बोले इसमें हुआ क्या था? हमने कहा अंग्रेजों ने हमारे कई हजार आदमियों को मार दिया था। हमसे कहने लगे सबके नाम और पते बताओ। तो हमारी वो शादी भी कैंसिल। फिर एक रिश्ता और आ गया। इस बार लड़की के पिताजी अपनी लड़की को लेके आए। कहने लगे देख लो हमारी लड़की है बेटा, बड़ी पढ़ी लिखी है, बड़ी स्मार्ट है। एक कमरे में उसको बैठा दिया, हमको बैठा दिया। कहने लगे तुम इससे बात कर लो, ये तुम ये तुमसे बात कर ले, तुम इसको समझ जाओगे, तुमको समझ आएगी, अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाएगी। वो बाहर निकल गए। अब आधे घंटे वो हमारे सामने बैठे रहे, हम उसके सामने बैठे रहे। ना उसकी हिम्मत पड़ी बात करने की, ना हमारी हिम्मत पड़ी, पिन ड्रॉप साइलेंट। आधे घंटे बाद हम ही ने हिम्मत की। हमने कहा बहन जी,
भाई बहुत अच्छा, वाह।
दादा के पुराने दिन याद आ गए हैं। हमने कहा बहन जी आप लोग कितने भाई बहन हैं? उसने कहा अभी तक तो दो थे, आज से आप मिल गए हैं, तो हमारी वो शादी भी कैंसिल। फिर एक दिन हमारी शादी हो गई। ये हमारे व्यास जी, बौझड़ जी, खंजन जी, देश के बड़े कवि हमारी बारात आए थे। बिल्कुल सच्ची घटना, भारत और पाकिस्तान का सेमीफाइनल मैच था क्रिकेट का। पूरा हिंदुस्तान मैच देख रहा था, हमारी शादी थी। हमारे कुछ कानपुर के दोस्त हमारी बारात में डांस कर रहे थे, कान में मोबाइल लगा के भारत पाकिस्तान सेमीफाइनल मैच की कमेंट्री सुन रहे थे। हम दूल्हे के बेस में सजे थे, घोड़ी के ऊपर बैठे थे। जैसे बारात घर पहुंचने वाले थे, एक लड़का घूम के हमारी तरफ चिल्लाया, बोला छक्का। हम डर गए। हमने कहा कहां छक्का? कहने लगा विराट कोहली ने मारा है। तो हमने कहा कोहली ने मारा तो हमारी तरफ क्यों देख रहे हो? शादी के पहले दिन छक्का कह रहा, और देख के हमको, हमने कहा आपकी मारे तो हमारी तरफ ना देखना। पता चला दो मिनट बाद इंडिया मैच जीत गई। किसी ने खुशी के मारे घोड़ी के नीचे सुतली बम रख दिया। वो बम फटा तो घोड़ी भागने लगी, हम भी भागने लगे। हमने चलती घोड़ी से पिताजी को फोन मिलाया। हमसे बोले कहां हो बेटा? हमने कहा पिताजी भाग रहे हैं। बोले किसके साथ?
ताली तो ऐसे बजा रहे हैं आप लोग जिसमें बारात आए थे। हमने कहा घोड़ी के साथ। बोले बे शर्म नहीं आती, भागना तो किसी लड़की के साथ भाग जाते। हमने कहा पिताजी वो बहक गई थी। कहने लगे आज घोड़ी बहकी है, कल को गधी बहकी तो उसके साथ भाग जाओगे। उन्होंने मोबाइल बंद कर लिया। भाई साहब एक हफ्ते लगातार हम भागते रहे। जब एक हफ्ते बाद हमको होश आया तो हमने अपने आप को जंगल में पाया। वहां चार पांच आदमी खड़े थे। हमने कहा कानपुर का पता बताओ तो बीबी को विदा कराना है। तो उन्होंने कहा देखो ऐसा है, हमारे यहाँ रामलीला का पाठ चल रहा है, ये राम है ये लक्ष्मण है, सूपनखा का रोल जिसे करना था नहीं आया, तुम सूपनखा का रोल कर लो। हमने कहा इसमें क्या करना पड़ेगा? बोला नाक कटवानी पड़ेगी। हमने कहा वो तो कट चुकी है। खैर हमने उनकी बात मान ली। रात भर सूपनखा का रोल किया। सुबह चार बजे हमारी आंख खुली, हमारे असली कपड़े गायब, वहां के आदमी गायब, सूपनखा की ड्रेस में पैदल पैदल हम अपने घर पे। हमारे पिताजी छज्जे के ऊपर खड़े थे। हमने कहा पिताजी पहचाना? उन्होंने हमारी मां से कहा इसको कटोरा आटा दे दो। हमारे पिताजी नहीं पहचान पाए। हमने मां आपके पुत्र हैं। बोले बेवकूफ मत बनो, हमारे दो ही पुत्र हैं, एक इंजीनियर एक नाक कटवा के घोड़ी के साथ भाग गया है। हम ससुराल गए, हमारे साले ने भगा दिया। मेरे घर के सामने पुलिस थाना, मैं थाने के सामने रहता हूं। तो मैं थाने गया तो एसपी साहब बैठे थे, उनके पैर छुए। हमने कहा हमारे साले के खिलाफ एफ आई आर लिख लीजिए। कहने लगे तुम ही हेमंत पांडे हो? हमने कहा हाँ। कहने लगे तुम्हारे नाम पहले से एफ आई आर है घोड़ी के अपहरण की, तुमको दो दिन का समय देने, घोड़ी नहीं तो तुम जेल चले जाओगे। एक महीने टिप्पणी करना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश का बड़ा व्यंग एक टिप्पणी में निपटा दिया हो तो जहां तक बात पहुंचे आपकी तालियां बताएंगे, मेरा व्यंग आपकी समझ में आया। हमने उनके पैर छुआ, हमने कहा घोड़ी ढूंढ लाइए। कहने लगे पुलिस का काम है घोड़ी ढूंढना। हमने कहा ढूंढ लाइए। कहने लगे पुलिस के इतने बड़े अधिकारी घोड़ी ढूंढ लाए। हमने कहा एसपी साहब भैंस तो आप ढूंढ लाए थे।
बहुत अच्छा, वाह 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 वाह।
तो हमारी वो शादी भी कैंसिल, तमाम बार हमारी शादियां कैंसिल हो गई। अच्छा, मैं कानपुर में मैं पढ़ाता हूं एक इंटर कॉलेज में। अगर कोई हास्य कवि अगर अध्यापक हो जाए तो बच्चों का भविष्य आप समझ सकते हैं। हमने एक बार एक बच्चे से पूछा, हमने कहा बेटा ये बताओ एक किलो रुई और एक किलो लोहा दोनों में भारी क्या होगा? उसने कहा मास्टर साहब लोहा भारी होगा। मैंने कहा बेवकूफ, मैं जब तुमसे कह रहा हूं कि एक किलो रुई एक किलो लोहा, जब दोनों एक किलो है, रुई भी एक किलो है लोहा भी एक किलो है, तो लोहा कैसे भारी होगा? उसका जवाब सुनिएगा। उसने कहा मास्टर साहब आप हमको एक किलो रुई फेंक के मारिए, हम आपको एक किलो लोहा फेंक के मारते हैं।
अरे बहुत अच्छा, वाह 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 वाह।
तालियां कमजोर हैं आपकी। हमने दूसरा क्वेश्चन पूछा, हमने कहा यह बताओ हिंदुस्तान में सबसे तेज उड़ने वाले पंछी का क्या नाम है? उसने जवाब दिया हाथी। हमने कहा खड़े हो जाओ, तुम्हारे बाप क्या करते हैं? उसने कहा दाऊद के गिरोह में शूटर हैं। हमने कहा बैठ जाओ, हाथी सही जवाब। तो आजकल के मास्टर भी बड़े होशियार होते हैं। आइए जल्दी आइए, मास्टर भी बड़े होशियार होते हैं।
एक बार तालियाँ बजा दीजिए जोरदार। बहुत दिन हो गए माला पहने हुए। आदरणीय अग्निहोत्री जी को मैं प्रणाम करता हूँ। बहुत अच्छे कवि भी हैं और बहुत अच्छे पत्रकार भी हैं। बच्चे बड़े होशियार हैं। एक बार एक बच्चे ने, बच्चा बड़ा शरारती था तो दादी ने कहा कि तुम दिन भर टीवी देखा करते हो, हिंदुस्तान के बच्चे कितने कि, कि, कितने नादान हो गए हैं हिंदुस्तान के बच्चे, लेकिन जवाब बहुत अच्छा देते हैं। एक बार मास्टर साहब ने बच्चे से पूछा, स्कूल नहीं आते हो तो घर में क्या बहाना बनाते हो? बच्चे का जवाब अच्छा लगे तो मुझे आशीर्वाद दीजिएगा। मास्टर साहब ने बच्चे से पूछा, स्कूल नहीं आते हो तो घर में क्या बहाना बनाते हो? बच्चा बोला, मेरा बहाना सुन के माँ की आँखें आँसू से भर गई, मैंने कल बताया था मास्टर जी की पत्नी कैंसर से मर गई। मास्टर साहब ने कहा, अगला बहाना कैसे बनाओगे? बच्चा बोला, अगला बहाना सुनोगे तो आप मुझसे लिपट जाओगे और पत्नी के वियोग में अगली बार आप भी निपट जाओगे। बड़े बच्चे होशियार होते हैं। एक बार एक दादी बैठी थी, बच्चा बड़ा दिन भर टीवी देख रहा था। दादी ने कहा, बेटा दिन भर टीवी देखते हो, हिंदुस्तान की परंपरा में पढ़ाई लिखाई है, तुम दिन भर टीवी पर बर्बाद हो जाओगे, कभी कभी हमसे बात भी कर लिया करो। अब वो कानपुर का लड़का बड़ा होशियार और बड़ा शैतान, उसने कहा, दादी आज हम आपसे बात ही कर लेते हैं। उसने कहा, दादी ये बताओ, ये हम लोग इस घर में छह लोग कब तक रहेंगे? दादी ने कहा, छह लोग? कौन छह लोग? उसने कहा, एक मम्मी, एक पापा, दो, आप तीन, हम चार, छोटी वाली बहन पांच, और घर में जो बिल्ली पली है वो छह, हम लोग क्या जीवन पर छह लोग रहेंगे? दादी ने कहा, चिंता न करो, तुम्हारे पापा से कह देंगे वो कुत्ता ले आएँगे तो सात हो जाएँगे। तो बच्चे ने कहा, जब वो कुत्ता ले आएँगे पापा तो बिल्ली को खा जाएगा, फिर हम लोग छह लोग रह जाएँगे। तो दादी ने कहा, उसके बाद तुम्हारी शादी होगी, तुम्हारी बीवी आएगी, फिर हम लोग साथ हो जाएँगे। तो बच्चे ने कहा, जब हमारी शादी हो जाएगी तो छोटी वाली बहन की शादी करनी पड़ेगी, वो अपने घर चली जाएगी, फिर हम लोग छह रह जाएँगे। अब दादी ने ब्रह्मास्त्र लगाया। दादी ने कहा, जब तेरी शादी हो जाएगी तो तेरे बच्चा होगा, हम लोग साथ हो जाएँगे। तो बच्चे ने कहा, दादी फिर आप मर जाओगी। ताली जोरदार बजा दीजिए एक बार। बहुत अच्छा व्यंग समझते हैं आप। एक मैं व्यंग पढ़ना चाहता हूं, जिस व्यंग को दादा अंबर जी ने सुनकर मेरे पीठ पे हाथ रखा था, और जिस कविता को शिव अंबर जी पास कर दें वो पूरे हिंदुस्तान में पढ़ने लायक होती है। सुनिएगा, मुझे आशीर्वाद दीजिएगा कि नशे में हिलता हुआ एक व्यक्ति हमारे पास आया, बोला गुरु कहाँ? मैंने कहा कभी हूं भटक गया हूं। बोला कभी होके भटक गए हो? बोला कभी होके भटक गए हो, वैसे आजकल ज्यादातर कवि भटक गए हैं, अपने स्वार्थ में अटक गए हैं। हास्य का कवि, मैं अपने ऊपर व्यंग्य कर रहा हूं, हास्य का कवि वो तो जुगाड़ से खुद को भुना रहा है, कविता की जगह पता नहीं क्या क्या सुना रहा है। वीर रस के कवि वो तो चिल्लाना ही अपनी आन समझते हैं, खुद को दारा सिंह पत्नी को पाकिस्तान समझते हैं, और इनका तो बस नहीं चलता, नहीं जहां चीन है वहां चट्टा बना दें, माइक को ही तोड़ के कट्टा बना दें। गीतकार सीधे साधे बेचारे जिंदगी के मारे, इनको केवल प्रेमिका के गम सताते हैं, ये गोभी को फूल को भी चमेली का बताते हैं। खैर छोड़ो, तुम किस विधा के कवि हो? मैंने भूलते हुए कहा वीर रस का। बोला वीर रस के कवि होकर डर रहे हो, फिर क्यों देश के लिए मर रहे हो? अच्छा कवि हो तो प्रूफ करके बताओ, कोई अच्छी सी कविता सुनाओ। मैंने कहा विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊँचा रहे हमारा।
इतना सुनते हमारे पास आया, व्यंग्य देखें, छोटे से कलमकार को आशीर्वाद दें। मैंने कहा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊँचा रहे हमारा। इतना सुनते हमारे पास आया और ज़ोर से चिल्लाया, बोला, क्या नशे में समझ रहे हो? और हमें क्या इतना भी नहीं मालूम कि जहाँ के बच्चे पेट भरने के लिए अल्लाह का नाम लेते हैं, चलती ट्रेनों में सूरदास की लाठी थाम लेते हैं, और जहाँ का नेता अपने ही देश को डायन कहेगा तो क्या वहाँ का झंडा ऊँचा रहेगा?
वाह वाह। वाह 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 वाह।
प्रणाम करता हूँ आप।
बहुत अच्छा।
जब कोई नेता अपने ही देश को डायन कहेगा तो क्या वहाँ का झंडा ऊँचा रहेगा?
वाह।
हमने कहा, गुरु को चापी बताएँ। बोला, जिस दिन देश में बेरोजगार आत्महत्या की जगह रोज़गार पाएगा, गरीब दो वक्त की रोटी खाएगा, किसी कन्या को भ्रूण में हम मारेंगे नहीं, किसी जयचंद से जब हम हारेंगे नहीं, धर्म के नाम पर जब हम बांटे नहीं जाएँगे, हमारे सैनिकों के सर जिस दिन काटे नहीं जाएँगे, और अपनी ही माँ के लिए किसी के मुँह में जब गाली नहीं होगी, रक्षा सौदों में जिस दिन दलाली नहीं होगी, जिस दिन देश का हर एक व्यक्ति अपनी स्वेच्छा से वंदे मातरम कहेगा, मेरे मित्र, उस दिन देश का झंडा ऊँचा रहेगा।
वाह। वाह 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 वाह। वाह।